हेलो एब्रीवन स्वागत है आप लोगों का मेरी यूटूब चैनल LWT जॉब में पर्मानेंट वेकेंसी आई है AMU से नई सरकारी सिख्षक भरती का जो विध्यापन जारी हुआ है जिसमें सभी पोस्ट में वेकेंसी आई है PZT, TZT और PRT के लिए थमनेल में आप लोगों को दिखाई दे रहा है कि पे स्केल लिवल 8 के अकॉर्डिंग पोस्ट ग्रेज़ टीचर्स की जो है सैलरी रहेगी बेसिक पे 47,600 और TZT के जो टीचर्स हैं उनकी सैलरी पे लिवल 7 के अकॉर्डिंग रहेगी जो भी कैंडिडेट आविधन करने के इच्चोग रहेंगे पूरा प्रोसेस आप लोगों को इस वीडियो में बताया जाएगा सबसे अची बात है कि सभी राज्यों के कैंडिडेट यहां पर आविधन कर सकते हैं सैलरी के साथ में जो भी गॉर्मेंट ऑफ इंडिया नॉम्स के अकॉर्डिंग अलवेंस इस रहते हैं वो भी आप लोगों को मिलने वाले हैं महलाओं को जो है विशेशकर आयू सीवा में छूट दी जा रही है चले देख लेते हैं सबसे पहले ऑफिशल वेबसाइट पर चलेंगे पूरा नोटिफिकेशन चेक करने वाले हैं जो भी इंपोर्टेंट बात होंगी वो आप लोगों को पताई जाएगी परिक्षा इसमें नहीं होगी सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को पता देती हूँ कि online application जो है वो start हो रहे हैं 7 December 2024 से और last date जो है वो 17 December 2024 है ठीक है 17 December 2024 के बाद यदि आपका application form पहुंसता है तो reject कर दिया जाएगा तो इससे पहले ही जो है पहुंस जाना चाहिए online application form आपको लेना है उससे fill करना है और उसकी hard copy आप लोगों को post करनी है भेजनी है आप देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है जितने भी सरकारी स्कूल है कुछ girls school है कुछ boys school है तो इसमें PZT की जो vacancy है तो senior secondary girls school में भी है और boys school में भी है इसमें आप आविधन जो है जैसे girls school है तो boys और girls दोनों ही इसमें आविधन कर सकते हैं ठीक है बस इन्होंने बता दिया कि यह girls school है यह boys school है PZT commerce की vacancy है दोनों ही में mathematics की vacancy है physics की vacancy है तो यह है PZT के लिए salary जैसा की thumbnail में भी मैंने आपको बता दी थी कि pay level 8 के according salary रहेगी pay range जो है आपकी इसमें रहने वाली है 47,600 से लेकर 1 lakh से आधिक रहेगी ठीक है तो 65,000 के अबव ही जो है आपकी salary बनेगी क्योंकि इसमे एलावेंस जो भी सरकारी होंगे वो भी सामिल होंगे age limit जो है PZT के लिए 40 year रहने वाली है under the government of India rules के according IOC में चूट कितनी रहेगी वो अभी हम देखेंगे qualification भी चेक करेंगे तो PZT के लिए qualification तो वही रहती है कि master degree आपके होनी चाहिए साथ में B.A.D. होना चाहिए उसके बाद जो है PZT fine art की भी vacancy है salary वही है TZT के देखें TZT में जो है subject देखें हिंदी है mathematics है science है उर्दू है ठीक है school के नाम इन्होंने दिये हैं कि एक जो है girls school है ये AMU girls school है STS school AMU ABK high school girls school है ये city school है ये AMU girls school है तो AMU यानि अलिगर्ड Muslim University ठीक है इसके अंतर जितने भी सरकारी school है उनमें vacancy है TZT में जो है ये salary आपकी क्या बनेगी यहां पर देखें pay level 7 के according range है 44,900 से लेकर 1,42,400 plus elevances ठीक है IUC मैस में रखी गई है journal category के लिए 35 year qualification आपकी जो है जो subject है आपने graduation में पढ़े हो और 50% marks आपके उसमें होने चाहिए plus beard होना चाहिए beard के साथ में जो है seated seated आपका qualify होना चाहिए उसके बाद जो है primary teachers जिसमें subject जो भी होते हैं Hindi, English, Math, Science, EBS तो इसमें जो है AMU girls school में primary teachers की vacancy है AMU ABK high school में है और ये girls boys दोनों अलग-अलग school है AMU city girls high school में है तो number of post कितनी है ये भी इनके आगे इन्होंने mention कर दिया है primary teachers में जो salary क्या देंगे तो pay level 6 के coding देंगे basic पे 35,400 से लेकर 1,12,400 प्लस elevances तो इसमें जो आयू सीमा में जो है इन्होंने कहा है कि 30 year जो है general category के लिए रहेगी qualification जो है 12 होने चाहिए जिसमें 50% marks आपके हों इस्यादिक हों और 2 साल का जो डिप्लोमा है या फिर आपने B.A.L.E. किया है 4 year bachelor of elementary education या फिर आपने B.A.D. भी किया है graduation 50% marks के साथ में और आपने bachelor of education B.A.D. भी किया है तो भी आप या आर्टी के लिए आविदन कर सकते हैं तो यह कि नोंने जो अच्छी बात ये इसमें कर दिया कि B.A.D. वाले जो है primary के लिए भी जो है आविदन कर सकते हैं क्यान लीजे कोई candidate ऐसा है जनका subject ही नहीं है TGT में और PZT में और वो यहां पर आविदन कर सकते हैं क्योंकि government job है ये और इसमें जो है पेल स्किल काफी अच्छा है तो permanent job तो हर कोई करना चाता है तो यहां पर primary teachers के लिए भी जो आविदन कर सकते हैं बेंड वाले candidate ठीक है प्राइमरी टीचर जो है आर्ट्स की वी वेकेंसी है एक boys school है amu abk high school और amu abk high school girls इसमें एक एक post है ठीक है salary जो है इसमें आर्ट्स की टीचर की थोड़ी अलग है pay range है इनकी 35,400 से लेकर 1,12,400 आयू सीमा जो है वो 30 यर है अब जो है इसमें आयू सीमा में चूट मैंने आपको बताया है government of India norms के according ही रहेगी ठीक है तो कितनी दी जा रही है तो no upper age bar in case of employees of amu school maximum 5 year जो है SCST category के लिए 3 year OBC के लिए ये देखिये या पर up to a maximum of 10 year of woman candidate including SCST OBC candidate इनके लिए इनोंने 10 साल की जो है वो चूट दी है ठीक है तो ये जो है जैसे की PZT में 40 year है तो 50 year तक की candidate इसमें आविदन कर सकती है PWD जो है उनके लिए 10 year की चूट है important वैसे तो मैंने आप लोगों को बता दिया है जो भी जानकर या आप लोगों को form फिल करने से पहले चाहिए important instructions जो दिये गए है कैसे जो है आप लोगों को application form लेना है fees क्या मांग रहे हैं तो fees जो है यहां पर है 500 rupees ठीक है और बागी और देख लेते हैं यहां पर देखिए यह जो है address दिया हुआ है तो application form आप लोगों को online लेना है उसे फिल करना है और print out निकालना है उसकी हार्ट गोपी आप लोगों को इस address पर send करनी है selection committee section non teaching registrar office अलिगर्ड Muslim University अलिगर्ड उतरप्रदिस इंडिया ठीक है तो यह vacancy जो है AMU University से है बिल्कुल सरकारी नौकरी ही है यह काफी अच्छा रहेगा यदि आपका selection जो है यहां पर हो जाता है किसी भी राज्य के candidate जो है इसमें आविदन कर सकते हैं अब यहां पर जो है जैसे यहीं पर जो है मिल जाएगा देखना होगा थोड़ा सा सबसे उपर देखना है आपको सबसे उपर देखना है online job application सबसे उपर देख रहा है इस पर आप click कर लेंगे जैसे इस पर click करते हैं तो यहां पर advertisement number one था यह देखिए यहां पर है 7 November 2024 को यह विग्यापन जारी किया ग क्लिक कर लेना है ठीक है चले जो भी generate आविदन करने के इच्छुक रहेंगे इसी के जस्ट उपर step to fill up the online employment application form यह भी दिया है और advertisement में जितने भी निर्देश दिया है उनको पढ़के आप लोग application form विल कर सकते हैं मिलेंगे next video में thank you